नमस्कार, मैं संदीप नोखवाल HBN 24 news में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज मैं आपको बताने वाला हूं हरियाणा के समीकरण के बारे में, यानी अगर हरियाणा के अंदर आज इलेक्शन हो जाए या हरियाणा के अंदर अभी फिलहाल 90 सीटों पर क्या समीकरण है, कौन सी पार्टी मजबूती से है, Congress है या BJP से है, और जिन सीटों पर BJP के एमएलए थे कौन सी सीट पर BJP के एमएलए कमजोर हुए हैं और उन सीटों पर Congress को कैसा उम्मीदवार उतारना चाहिए, सब चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले आपको बताएंगे कि इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब एंड फॉलो नहीं किया तो कर लीजिए, ताकि आप पूरे हरियाणा की राजनीति का मजा HBN 24 news पर ले पाएँ। काफ़ी सर्वे आते हैं, काफ़ी चैनल आते हैं, लेकिन कुछ तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि कुछ तो पार्टी के लोगों ने, यानी BJP के लोगों ने या Congress के लोगों ने अपने अपने चैनल बना लिए हैं। आजकल सोशल मीडिया का टाइम है तो अपनी अपनी तारीफ करते हुए दिखते हैं। लेकिन HBN 24 news किसी पार्टी का चैनल नहीं है, ये Haryana breaking news 24 channel है, जिसको आप रजिस्ट्रेशन भी देख सकते हैं, चाहे वो आईपी इंडिया पे हो या आरएनआई को हो, हर प्रकार के लाइसेंस आप हमारे HBN 24 news के देख सकते हैं। यहाँ पर हम जो ओपिनियन पोल देते हैं वो जनता आधारित ओपिनियन पोल होते हैं। फिर भी काफ़ी लोग कमेंट करते हैं कि भाई तू Congress का बंदा है या BJP का बंदा है। मैं उन चीज़ों को इग्नोर करता हूँ, लेकिन धरातल पर जो चीज़ें सही होती है वही आपको बताता हूँ। 2019 इलेक्शन के अंदर आपने देखा होगा, मेरी वीडियो भी देखी होगी, उस टाइम हरियाणा तक चैनल में मैं काम किया करता था और हरियाणा तक चैनल टॉप रेटेड मेरी वीडियो रही है। पूरा हरियाणा मेरी वीडियो देखता था ओपिनियन पोल की। उस टाइम मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि गठबंधन की सरकार बनने वाली है और किस पार्टी को कितनी सीटें मिलेंगी, और मेरे ओपिनियन पोल, मेरे सर्वे बिल्कुल सही रहे थे। जो लोग आज चापलूसी करते हैं, चापलूसी के नाम पर जो फेक चैनल चला रहे हैं सोशल मीडिया पर, अर्निंग तो जरूर होगी, पैसा जरूर कमाते होंगे, लेकिन जनता के बीच विश्वास उन चैनलों ने नहीं कमाया है, क्योंकि वो फेक न्यूज़ आपको दिखाते हैं। तो ऐसे चैनलों से सावधान रहें। मैं तो कहूँगा कि आप ऐसे चैनलों को इग्नोर करें। और HBN 24 news आज आपको बता रहा है 90 सीटों पर कौन सी सीट पर क्या मजबूती है। अगर ऑल ओवर कंक्लूजन देखा जाए तो मजबूती फिलहाल के हिसाब से Congress की ही देखी जा सकती है, लेकिन कौन सी सीट पर क्या होने वाला है, क्या चीज़ रहने वाली है, ये चीज़ें आपको बताऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, लाइक के साथ शेयर कीजिए। बताना चाहूँगा कि हरियाणा के अंदर 90 सीटें हैं और इन 90 सीटों में से अगर फिलहाल की स्थिति देखी जाए तो गवर्नमेंट के अंदर 43 विधायक है, जिसमें से एनडीए यानी अगर BJP की बात की जाए तो BJP के सिर्फ 41 है और दो अन्य उनमें शामिल है, तो एनडीए के 43 विधायक कर सकते हैं, जिसमें हलोपा का एक विधायक है और एक अन्य गठबंधन का एक विधायक यहाँ पर देखा जा सकता है। अगर अपोजिशन की बात की जाए तो Congress के पास 29 विधायक है और अन्य विधायक मिलाकर Congress के पास 32 विधायक है। और अदर अपोजिशन की बात की जाए तो उसमें जेजेपी के पास 10 विधायक है, आईएनएलडी के पास एक विधायक है जो किसी गठबंधन में शामिल नहीं है, वह एक निर्दलीय विधायक है जो किसी भी गठबंधन में शामिल नहीं है। 3 सीटें वैकेंट पड़ी है, यानी खाली हो चुकी है। तो ये है आज हरियाणा की पॉलिटिकल स्थिति।
लेकिन आपको बता दें कि फ्लोर लीडर एंड मिनिस्टर तो आपको पता है, बताने की जरूरत नहीं है। डिप्टी स्पीकर रणवीर सिंह गंगवा है, स्पीकर ज्ञानचंद गुप्ता है एंड सीएम नायब सिंह सैनी है, अपोजिशन लीडर भूपेंद्र सिंह Hooda है, deputy leader of opposition Aftab Ahmed है, secretary of legislative assembly R K Nandal है। लेकिन मेन मुद्दा क्या है कि कौन सी सीटों पर क्या चीज़ें मजबूती से रही। पंचकूला के अंदर कालका और पंचकूला दो सीटें खासतौर पर देखी जाती है पंचकूला के अंदर। कालका से प्रदीप चौधरी इंडियन नेशनल Congress के विधायक है और पंचकूला से ज्ञानचंद गुप्ता भारतीय जनता पार्टी से स्पीकर है। ये स्थिति यथार्थ होने वाली है, टिकट चाहे किसको मिले, ज्ञानचंद गुप्ता यहाँ से मजबूती से हैं BJP से, ये सीटें BJP निकाल ही लेगी। वहीं पर कालका से Congress की सीटें पक्की है, चाहे प्रदीप चौधरी चुनाव लड़े या चंद्रमोहन चुनाव लड़े। वहीं पर अगर अंबाला हल्के की बात की जाए या अंबाला लोकसभा सीट की बात की जाए, यहाँ पर नारायणगढ़, अंबाला, अंबाला सिटी, अंबाला कैंट, मुलाना, ये चार सीटें आती है। अगर इन चार सीटों की बात की जाए तो फिलहाल की स्थिति में दो सीटें नारायणगढ़ और मुलाना पर Congress की स्थिति मजबूत है, लेकिन अंबाला और अंबाला सिटी पर, अंबाला सिटी पर असीम गोयल एंड अनिल विज अंबाला कैंट से विधायक है, तो ये भाजपा की दो सीटें हैं। इनमें से एक सीटें भाजपा की कमजोर है। जरूर मंत्री है असीम गोयल, आज अंबाला सिटी से रोडवेज मंत्री है भारतीय जनता पार्टी से, लेकिन स्थिति उनकी मजबूत नहीं है, उनको गिराया जा सकता है अगर Congress यहाँ पर मजबूत कैंडिडेट उतारे तो ये सीटें भाजपा पार्टी से Congress पार्टी छीन सकती है। अनिल विज अपनी सीट पर मजबूती से बने रहेंगे, इसके बारे में कुछ कह नहीं सकते हैं। वहीं पर बात करते हैं यमुनानगर। यमुनानगर में जगाधरी, यमुनानगर, रादौर, लाडवा, शाहबाद, सधौरा, लाडवा शाहबाद तो कुरुक्षेत्र की अंदर सीटें आ जाती है, लेकिन यमुनानगर में चार सीटें हैं, शाहदरा, जगाधरी, यमुनानगर एंड रादौर। यहाँ पर भी वही दो सीटों पर Congress मजबूती से फिलहाल, भाजपा के दो विधायक हैं। अभी बात करते हैं कि जो सीटें Congress के पलड़े में है तो Congress उन सीटों पर मजबूत है, वो सीटें भाजपा नहीं छीन पाएगी। पिछली बार सैंतीस के आसपास सीटें Congress को मिली थी, शायद चालीस, चालीस का ही आंकड़ा था, क्योंकि दो विधायक तो पार्टी छोड़कर चल दल बदल हो गए। लेकिन Congress अपनी सीटों पर मजबूती से है। Congress इस बार और भी मजबूती से जाने वाली है। यही मजबूती का क्या कारण है कि Congress पचास का आंकड़ा पार कर सकती है हरियाणा के अंदर। अभी जगाधरी एंड यमुनानगर की दो सीटें हैं जहां पर भारतीय जनता पार्टी से जगाधरी से कंवरपाल गुज्जर एंड घनश्याम दास भारतीय जनता पार्टी से। यहां से आपको बता दें कि घनश्याम दास मजबूत स्थिति में नहीं है। यमुनानगर में भाजपा पार्टी मजबूत स्थिति में नहीं है, मौजूदा विधायक मजबूत स्थिति में नहीं है। तो Congress अगर इनके टक्कर में अच्छा कैंडिडेट उतारती है तो Congress काफ़ी मजबूती से रहेगी। और दर्शकों से एक और अपील करना चाहूँगा कि आप किस कैंडिडेट को किस सीट पर देखना चाहते हैं? आपके हिसाब से कौन सा मजबूत कैंडिडेट है? आपके हिसाब से Congress पार्टी के पाले में कौन सा कैंडिडेट जीत डाल सकता है? क्योंकि कैंडिडेट काफ़ी निकल कर सामने आ रहे हैं, काफ़ी टिकटों की डिमांड हो रही है, लेकिन आपके हिसाब से कौन सा कैंडिडेट बेस्ट रहेगा? पब्लिक अपने विचार जरूर कमेंट करें ताकि कैंडिडेट के आधार पर भी हम अपनी अगली वीडियो जारी कर पाए और पार्टी भी अपना डिसीजन ले पाए। कुरुक्षेत्रा की बात की जाए तो लाडवा, शाहबाद, थानेसर और पेहवा सीटें आती है। लाडवा सीट से मेवा सिंह Congress के विधायक है, शाहबाद से रामकरण जननायक जनता पार्टी के विधायक है, थानेसर से सुभाष सुधा भारतीय जनता पार्टी के विधायक है, पेहवा से सरदार सिंह सैनी भारतीय जनता पार्टी से विधायक है। गोहल जो ये ये सीटें है कुरुक्षेत्रा की। यहाँ पर जननायक जनता पार्टी से विधायक रामकरण अपनी सीटें खो रहे हैं, यानी ये सीटें ना तो BJP यहाँ से मजबूत है, ना ही तो जननायक जनता पार्टी Congress यहाँ से मजबूत है। अब देखते हैं कि टिकट किसको मिलती है, शायद रामकरण खुद Congress में शामिल हो जाए। वहीं पर सरदार संदीप सिंह सैनी भी इतने मजबूत स्थिति में नहीं है, ये एनडीए गठबंधन से हैं सरदार संदीप सैनी, ये मजबूत स्थिति में नहीं, ये भी अपनी सीटें हार रहे हैं। यहाँ से मजबूत कैंडिडेट को उतारने की जरूरत है Congress की, ताकि मजबूत स्थिति से खड़ी हो जाए और आंकड़ा बढ़ पाए। कैथल से बात की जाए तो कैथल से मैं आपको बता देता हूँ कि कैथल के अंदर जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट जो पुंदरी से है रणधीर सिंह गोलान, वो मजबूत रहने वाले हैं, मजबूत सीट है। कैथल से लीलाराम जो भारतीय जनता पार्टी से है, बराबर की टक्कर दे सकते हैं लीलाराम। मैं ऐसा नहीं कहूँगा कि लीलाराम यहाँ से कमज़ोर है, अगर भारतीय जनता पार्टी टिकट के लिए उम्मीदवार बदलती है या फिर बदल करती है तो हार भी सकती है, लेकिन लीलाराम मजबूत स्थिति से है। कलायत से कमलेश ढांडा भारतीय जनता पार्टी से मजबूत स्थिति से है। गुला से ईश्वर सिंह जो जननायक जनता पार्टी से मजबूत स्थिति में नहीं है। ये सीट Congress के खाते में जा रही है, यानी Congress यहाँ से भी बढ़त कर रही है, कैथल के अंदर भी बढ़त कर रही है। अगर कोशिश करे तो Congress पार्टी लीलाराम को भी नीचे गिरा सकती है। कमलेश ढांडा यहाँ से मजबूत स्थिति में रहेंगे कलायत की सीट से, अभी भारतीय जनता पार्टी से है कलायत की सीट से, लेकिन कमलेश ढांडा को टक्कर देने के लिए अगर यहाँ से जयप्रकाश जैपी के लड़के को टिकट दी जाए या जयप्रकाश के परिवार का कोई सदस्य अगर कलायत सीट से चुनाव लड़ता है तो यहाँ से जीत दर्ज कर सकता है। तो ये दो सीटें जो संशय में है लीलाराम की और कमलेश ढांडा की, ये भी Congress पार्टी जीत सकती है। लेकिन दो सीटों में से Congress पार्टी यहाँ से अभी दोनों सीटों पर ही मजबूत स्थिति में नहीं, क्योंकि बराबर की टक्कर है, कांटे की टक्कर है, सही उम्मीदवार ही Congress के पाले में सीटें डाल सकता है। वहीं पर ईश्वर सिंह तो बिल्कुल डाउन सिस्टम है, ये सीटें तो Congress के खाते में चली गई है। पिछली बार कैथल से एक भी सीट Congress के खाते में नहीं गई थी, लेकिन इस बार गोहला और कलायत दो सीटें बिल्कुल पक्की है Congress के खाते में, सही उम्मीदवार उतारने की जरूरत है। बात की जाए करनाल की, करनाल के अंदर नीलोखेड़ी, इंद्री, करनाल, घरौंदा और असंध की सीटें आती है। यहाँ से इंडियन नेशनल Congress के खाते में एक सीटें असंध की, शमशेर सिंह गोगी की, और ये सीटें Congress के खाते में रहने वाली है। जो सीटें BJP के खाते से कमज़ोर हुई है वो घरौंदा सीट है, जहाँ से हरविंदर कलाइन विधायक है, कमज़ोर स्थिति में है। और करनाल से भारतीय जनता पार्टी मजबूत स्थिति में रहने वाली है। यहाँ से फिर से नायब सिंह सैनी चुनाव लड़ सकते हैं। इंद्री से राम कुमार कश्यप भारतीय जनता पार्टी से हैं, कमजोर स्थिति में। नीलोखेड़ी से धर्मपाल गोंदर एंड रणधीर सिंह गोलन, जो नीलोखेड़ी से धर्मपाल गोंदर है जो निर्दलीय उम्मीदवार है और Congress में जाने की चर्चा चल रही है, Congress पार्टी में जा सकते हैं, तो Congress पार्टी करनाल से भी तीन सीटों पर कब्जा कर सकती है। असंध की सीटें ऑलरेडी Congress के पास है, लेकिन घरौंडा, इंद्री और नीलोखेड़ी सीटें ये निर्दलीय उम्मीदवार या BJP पार्टी से Congress पार्टी छीन सकती है। सिर्फ सही उम्मीदवार उतारने की जरूरत है, लेकिन यहाँ पर टक्कर बजने वाली है। अगर करनाल हल्के की बात की जाए तो करनाल से Congress के पाले में दो सीटें जा सकती है। अगर बात करते हैं पानीपत की, पानीपत रूरल, पानीपत सिटी, इसराना और समालखा, ये सीटें हैं। यहाँ पर पानीपत रूरल और पानीपत सिटी से भारतीय जनता पार्टी से विधायक रूरल से महिपाल ढांडा है और प्रबोध कुमार विज रूरल से है। ये दोनों ही अपनी सीटें गंवा रहे हैं। यहाँ से Congress मजबूत स्थिति में जा रही है। पानीपत लोकसभा पर पूरा परचम यहाँ पर Congress का रहने वाला है, यानी ये चारों के चारों जो विधानसभा की सीटें हैं Congress के खाते में जाएगी। बात करते हैं सोनीपत से गनौर, राई, खरखोदा, सोनीपत, गोहाना और बड़ौदा। यहाँ से बात की जाए तो राई और गनौर भारतीय जनता पार्टी के खाते में सीटें, बाकी सीटें Congress के खाते में है, तो Congress तो मजबूत स्थिति में है ही। गनौर और राई की बात की जाए तो यहाँ पर मोहनलाल बड़ौली थोड़ा सा मजबूत स्थिति में है, तो मैं नहीं कहूँगा कि ये हार सकते हैं। राई से मोहनलाल बड़ौली एक बार फिर से जीत सकते हैं, लेकिन गनौर से निर्मल रानी हारने की संभावना है। अगर मजबूत कैंडिडेट उनके सामने Congress लेकर आती है तो सोनीपत की ये सीट भी हार जाएंगे, बाकी सीटें एक सीटें छोड़कर बाकी सीटें Congress के खाते में जा सकती है। राई की सीट BJP मजबूत है, लेकिन गनौर से कांटे की टक्कर दे तो Congress ये सीट निकाल सकती है, बाकी सीटें Congress के खाते में ऑलरेडी है या Congress में ऑलरेडी मजबूत सिस्टम है। जींद की बात की जाए, जुलाना, सफीदो, जींद, उचाना कला और नरवाना। जननायक जनता पार्टी के यहाँ पर उचाना कला, नरवाना और से विधायक है बिल्कुल साफ हो रहे हैं, नहीं जीत रही जननायक जनता पार्टी। जुलाना से भी जननायक जनता पार्टी डाउन में है और सफीदों से ऑलरेडी Congress मजबूत स्थिति में है। लेकिन जींद की बात की जाए तो कृष्णलाल मिड्ढा भारतीय जनता पार्टी से ही कृष्णलाल मिड्ढा टक्कर तो रहने वाली है, लेकिन Congress अगर अच्छा उम्मीदवार यहाँ से उतारती है कृष्णलाल मिड्ढा के सामने तो जींद सीट भी Congress के खाते में जा सकती है, ऐसा कह सकते हैं।
लेकिन मजबूत स्थिति में फिलहाल कृष्णलाल मिड्ढा ही है। कृष्णलाल मिड्ढा को हराने के लिए Congress को कोई स्ट्रेटेजी आजमानी पड़ेगी, लेकिन फिलहाल मैं BJP के पाले में ही ये सीट ज़्यादा रहा हूँ, लेकिन जेजेपी के पाले में जो सीटें थी वो Congress के पाले में डाइवर्ट हो रही है, Congress उन सीटों को जीत रही है। BJP इस बार हरियाणा में एक सीट भी शायद ना बचा पाए। फरीदाबाद की बात की जाए तो फतेहाबाद की, फतेहाबाद के अंदर टोहाना, फतेहाबाद और रतिया तीन सीटें आती हैं और तीनों ही सीटों से Congress बाहर थी 2019 के अंदर, लेकिन इस बार फतेहाबाद सीट BJP के खाते में, दूड़ाराम यहाँ से विधायक है तो BJP उन्हीं पर दाव खेलेगी और वही मजबूत कैंडिडेट है। लेकिन टोहाना और रतिया से लक्ष्मण नापा रतिया से हार रहे हैं, यहाँ से Congress जीतेगी। और टोहाना से देवेंद्र सिंह बबली जननायक जनता पार्टी से विधायक है जो Congress में फिलहाल शामिल हो चुके हैं। अगर Congress उन्हें टिकट देती है तो टोहाना से वो ऑलरेडी जीत जाएंगे। तो ऐसा कह सकते हैं कि तीन में से दो सीटें Congress के खाते में हैं, यानी हंड्रेड परसेंट ही खाते में। फतेहाबाद सीटें पर संदेह है, फतेहाबाद से दूड़ाराम फिर से BJP पार्टी से जीत सकते हैं। सिरसा की बात की जाए तो सिरसा के अंदर कलावाली, डब्बावाली, रानिया, सिरसा, ऐलनाबाद ये सीटें। ऐलनाबाद से अभय सिंह चौटाला फिर से विधायक बनेंगे, इंडियन नेशनल लोकदल से हैं, ये सीट उनके ही खाते में जाएगी। सिरसा से गोपाल कांडा है, काफ़ी मजबूत कैंडिडेट है। और रानिया की सीटें रणजीत सिंह चौटाला के हारने के बाद वीकेंड है, यहाँ पे Congress जो है डाउन स्थिति में है, रानिया से यही जीतेंगे। डब्बावाली से अमित सियाग इंडियन नेशनल Congress से ऑलरेडी है, कानावाली Congress के खाते में सीट है, तो यानी दो सीट तो Congress की है। यही समीकरण जो है 2024 के अंदर भी रहने वाला सिरसा सीट का। बात की जाए हिसार से आदमपुर से कुलदीप बिश्नोई फिलहाल मजबूत स्थिति में है, लेकिन अगर Congress ऐसा कैंडिडेट आदमपुर से उनके सामने देती है तो कुलदीप बिश्नोई को भी हराया जा सकता है, लेकिन फिलहाल कुलदीप बिश्नोई मजबूत स्थिति में है। उकलाना से Congress पार्टी यहाँ से मजबूत स्थिति में है, नारनौंद से भी Congress पार्टी मजबूत स्थिति में, जेजेपी के विधायक ऑलरेडी है, लेकिन कोई जनाधार नहीं है। हांसी से विनोद भयाना जो BJP पार्टी से फिलहाल सिटिंग एमएलए हैं, लेकिन Congress पार्टी यहाँ से जीत रही है। Congress पार्टी मजबूत कैंडिडेट उतारती है तो विनोद भयाना को यहाँ से हरा सकती है। बरवाड़ा से जोगीराम सिहाग Congress से नज़दीकियाँ हैं इनकी, जोगीराम सिहाग को अगर टिकट मिलती है तो कड़ी टक्कर दे पाएंगे Congress उम्मीदवार को। अगर वो खुद Congress में जाते हैं तो Congress पार्टी यहाँ से जीत सकती है। हिसार से कमल गुप्ता, हिसार से BJP पार्टी मजबूत स्थिति में रहने वाली है। नलवा की बात की जाए तो नलवा से रणवीर सिंह गंगवा जो भारतीय जनता पार्टी से हैं, मजबूत स्थिति में रहने वाले हैं। बात की जाए लोहारू की तो जयप्रकाश दलाल जो भारतीय जनता पार्टी से हैं, मजबूत स्थिति में रहने वाले हैं। और बाढड़ा की बात की जाए तो बाढड़ा से जननायक जनता पार्टी से नैना सिंह चौटाला है, कड़ी टक्कर दे सकती है Congress उम्मीदवार को बाढड़ा सीट से। बाढड़ा सीट Congress अपने खाते में घुमा सकती है। दादरी से सोमिर सांगवान इंडिपेंडेंट है, देखते हैं कि ये इंडिपेंडेंट अगर चुनाव लड़ते हैं या किसी पार्टी से चुनाव लड़ते हैं तो वही पार्टी मजबूत स्थिति में रहने वाली है। दादरी से भी Congress पार्टी को एक मजबूत कैंडिडेट उतारने की जरूरत है, लेकिन मुश्किल लगता है यहाँ से जीतना। भिवानी से घनश्याम सरफ भारतीय जनता पार्टी से है, लेकिन ये मजबूत स्थिति में नहीं है। भिवानी Congress मजबूत स्थिति में। तो शाम से किरण चौधरी एक बार फिर से BJP से चुनाव लड़ने वाली है और कड़ी टक्कर दे सकती है Congress उम्मीदवार को। मैं ऐसा नहीं कहूँगा किरण चौधरी मजबूत स्थिति में है, क्योंकि Congress छोड़कर BJP में शामिल हुई है तो कोई मजबूत स्थिति नहीं है। भवानी खेड़ा से बिशंबर सिंह भारतीय जनता पार्टी से है, मजबूत स्थिति में है, कड़ी टक्कर देंगे। महम से बलराज कुंडू इंडिपेंडेंट है, इनका ही जनाधार रहने वाला है। गढ़ी सांपला से किलोई से Congress है, भूपेंद्र सिंह Hooda ने खुद चुनाव लड़ा था। तो ये रोहतक की अगर सीट बात की जाए तो रोहतक पर हर सीट पर Congress मजबूत है। महम हो चाहे गढ़ी सांपला हो चाहे रोहतक हो कलानौर हो, हर सीट पर Congress मजबूत है। महम से बलराज कुंडू इंडिपेंडेंट जीते थे, लेकिन इस बार जीतना मुश्किल है उनका। रोहतक की सभी सीटें इनके खाते में जा रही है। वहीं पर झज्जर से बहादुरगढ़, बदली, झज्जर और बेरी की सीटें हैं, ये सीटें Congress के खाते में जा रही है। Congress यहाँ से मजबूत स्थिति में, भारतीय जनता पार्टी का खाता भी नहीं खुलेगा। महेंद्रगढ़ की बात की जाए तो अटेली, महेंद्रगढ़, नारनौल और नांगल चौधरी, यहाँ पर एक सीट पर महेंद्रगढ़ से राव दान सिंह इंडियन नेशनल Congress से विधायक थे, लेकिन इस बार जो बची हुई सीटें नारनौल और नांगल चौधरी और अटेली की कड़ी टक्कर हो सकती है। Congress पार्टी ये सीटें निकाल सकती है। अगर मजबूत कैंडिडेट उतारे तो महेंद्रगढ़ पूरा का पूरा हल्का Congress के खाते में जा सकता है। बात की जाए तो रिवाड़ी की, बावल, कोसली, रिवाड़ी तीन सीटें हैं। रिवाड़ी से चिरंजीव राव इंडियन नेशनल Congress के सिटिंग एमएलए हैं और बावल से बनवारी लाल फिर से मजबूत स्थिति में जो BJP पार्टी से है। कसौली से लक्ष्मण सिंह यादव भारतीय जनता पार्टी से हैं, लेकिन मजबूत स्थिति में नहीं है, कड़ी टक्कर देंगे। Congress यहाँ से भी मार्जिन निकाल सकती है। बात करें गुड़गांव की, पटौदी, बादशाहपुर, गुड़गांव और सोहना, यहाँ से आपको बता दें कि Congress खाता भी नहीं खोल पाई थी गुड़गांव के अंदर, लेकिन इस बार जो है गुड़गांव की चार सीटों में से दो सीटें Congress खाता खोल सकती है। एक तो सोहना की सीट है जहां से Congress अपना खाता खोल सकती है, एक पटौदी की सीट है जहां से Congress अपना खाता खोल सकती है। Congress दो सीटों पर पिछले जीते हुए उम्मीदवारों को हराकर जीत सकती है, यानी चार सीटें पिछली बार हार गई थी 2019 के अंदर, लेकिन इस बार इन चार सीटों में से विधानसभा की Congress जीते ही जीतेगी। बात करते हैं नूह की, नूह, फिरोजपुर, झिरका, पुहाना, फिर से Congress यहाँ से मजबूत स्थिति में रहेगी। नूह से Congress को कोई हरा ही नहीं सकता है। पलवल की बात की जाए, हथिन, होडल, पलवल, इन तीन सीटों पर जो भारतीय जनता पार्टी पिछली बार मजबूत रही थी हथीन, होडल और पलवल की तीन सीटों पर, लेकिन इस बार पलवल में भाजपा मजबूत नहीं रहने वाली है। ये तीन सीटें भी भाजपा के खाते से जा सकती है। अगर मजबूत कैंडिडेट उतारा जाए तो तीन सीटें इन पर भी Congress मजबूत है। फरीदाबाद की सीट की जाए तो फरीदाबाद के अंदर पृथला, फरीदाबाद एनआईटी, बड़खल, बल्लभगढ़, फरीदाबाद, टिगोन, ये चार सीटें जहां से भाजपा के सीटिंग एमएलए है। दोनों सीटों पर तो Congress मजबूत है ही, पृथला और फरीदाबाद एनआईटी से। बड़खल, बल्लभगढ़ और फरीदाबाद एंड टाइगोन, यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी के विधायक है, लेकिन कमजोर स्थिति में है। यहाँ पर अगर Congress मजबूत उतारती है तो Congress जीत ही जाएगी, यानी इन सीटों पर एक मजबूत सीटिंग कैंडिडेट उतारने की जरूरत है Congress पार्टी को। अगर मेरा आंकड़ा देखा जाए तो यहाँ पर मैंने आपको साफ साफ बता दिया है कि Congress पार्टी 50 सीटें तो हंड्रेड परसेंट ही जीत रही है, नब्बे में से 50 सीटें, बची हुई 40 सीटों में से 10 सीटों पर कड़ी कांटे की टक्कर रहने वाली है, यानी वो सीटें भी Congress अपने खाते में शामिल कर सकती है। अगर उम्मीदवार अच्छा उतारा जाए, कैंडिडेट का चयन अच्छा हो, स्ट्रेटेजी अच्छी रहे, तो Congress इस बार रिकॉर्ड तोड़ सकती है हरियाणा के अंदर आज तक हुई इलेक्शनों का, क्योंकि जीत तो Congress की है ही आज के आंकड़ों के आधार पर, लेकिन Congress पार्टी एक मजबूती का आंकड़ा भी पार कर सकती है, यानी जो 10 सीटें जो टक्कर बता रही वो भी जीत सकती है, लेकिन Congress को एक मजबूत कैंडिडेट की जरूरत है। आपका क्या सोचना है, आप अपने विचार कमेंट करें। बने रहिएगा HBN 24 news के साथ, लाइक एंड शेयर कीजिएगा। जय हिंद साथियों।